एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube चैनल पे। आज फिर से मैं आप सभी के लिए बहुत ही बेहतरीन वीडियो लेके आया हूं। आज जो हमारा चैप्टर है वो है क्लास टेंथ का जियोग्राफी अर्थात भूगोल। चैप्टर फाइव है। ऑलरेडी हमने चैप्टर वन, टू, थ्री, फोर को डिस्कस कर लिया है। तो आज जो हमारा चैप्टर फाइव है तो इसका नाम है खनिज तथा ऊर्जा संसाधन। तो आज हम इस चैप्टर के पूरे डिटेल्स के बारे में पढ़ेंगे, क्योंकि आप सभी का एग्जाम भी आ रहा है तो जरूरी है एग्जाम के मद्देनजर अगर आप देखें तो ये चैप्टर आपके लिए काफी महत्वपूर्ण है। तो आइए शुरुआत करते हैं class tenth geography chapter five खनिज तथा ऊर्जा संसाधन। बिल्कुल ध्यान से हर एक टॉपिक को देखना है ताकि एग्जाम में किसी भी प्रकार की परेशानी ना हो। तो शुरुआत करते हैं सबसे पहला टॉपिक। जो सबसे पहला टॉपिक कहता है वो है हमारा खनिज। खनिज किसे कहते हैं? तो सबसे पहले हम किसके बारे में जानेंगे? खनिज के बारे में जानेंगे। तो देखिए खनिज क्या होता है, यहाँ पे मैं साफ-साफ सभी चीजों को अच्छे से लिख दिया हूं ताकि आप चाहे तो नोट्स बना सकते हैं। इसके अलावा आप चाहे तो लास्ट Doubt डॉट कॉम पे जाके सारे नोट्स को हिंदी मीडियम, इंग्लिश मीडियम आपके ऊपर है, आप जिस मीडियम से पढ़ रहे हो वहां से भी आप नोट्स बना सकते हैं। तो देखिए हमारे जीवन का अति अनिवार्य भाग है खनिज जो होता है वो हमारे जीवन के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि सभी वस्तुओं का निर्माण किससे होता है? खनिजों द्वारा होता है। और यह क्या है? कार्बनिक पदार्थ है। कार्बनिक पदार्थ है। हमारे जीवन में ज्यादातर चीजों का निर्माण इसी से होता है और जिसमें कठोरता, रंग और निश्चित आकार होता है। ये कठोर होता है, खनिज जो होता है वो कठोर होता है, इसका रंग होता है और ये निश्चित आकार का होता है, मतलब फाइनल शेप में होता है। वहीं दूसरी बात हम अगर अयस्क की कर ले तो ये क्या होता है? लोहा, मैग्नीज, अभ्रक जैसे खनिज के अंशों का मिश्रित रूप है। ये मिक्सचर है, मिश्रित रूप है, मतलब मिलावट के साथ इसका निर्माण होता है। किसका? अयस्क का। लेकिन खनिज में ऐसा नहीं है, वो हमारे जीवन में बहुत तरह की ऐसी वस्तुओं का निर्माण होता है जिसका निर्माण खनिजों के द्वारा होता है। लेकिन अगर वहीं आपसे अयस्क पूछा जाए तो आप बताएंगे कि लोहा, मैग्नीज, अभ्रक जैसे खनिजों को अंश के रूप में बनाया जाता है। खनिज जो होता है वो अयस्कों में पाए जाते हैं जो कि विभिन्न अशुद्धियों के साथ प्राकृतिक अवस्था में होते हैं। खनिज हमारे लिए क्यों महत्वपूर्ण है ये भी जानना जरूरी है कि खनिज का क्या मतलब इंपॉर्टेंस है हमारे लाइफ में। तो दैनिक जीवन में काम आने वाली छोटी-छोटी चीज जैसे सुई से लेकर जहाज की बात कर ले। देखिए ये अपने जीवन में ना कई बार बोलते हैं कि एक ऐसी दुकान है जिसमें सुई से लेकर जहाज तक मिलता है, तो इन सभी चीजों के निर्माण में ना खनिजों का उपयोग होता है। यहाँ ध्यान देने वाली बात है कि खनिज से ही बनाए जाते हैं, चाहे वो किसी भी प्रकार के चीज हो, इमारत हो जाए, पुल हो जाए, ये सब किस चीज से बनाए जाते हैं? खनिज से बनाए जाते हैं। भोजन में भी खनिज होते हैं। भोजन में भी हम जो लोग अपने भोजन में जो भी खाना खाते हैं उसमें भी खनिज उपलब्ध होता है।
मशीन और औजार खनिजों से ही बनते हैं। परिवहन के साधन, जो भी सड़क है या बस है, ट्रेन है, हेलीकॉप्टर है, ये सभी चीजें किससे बनती है? खनिज से बनती है। हम जो भोजन करते हैं उसमें भी डॉक्टर कहते हैं ना आपको आयरन की कमी है, तो आयरन क्या है? खनिज है। लोहा क्या है? खनिज है। तो हम अपने भोजन में भी खनिजों का उपयोग करते हैं। तो इस प्रकार से आपने देखा एक खनिज हमारे जीवन में कितना महत्वपूर्ण है। आपने यहाँ पे खनिज को समझ लिया, अयस्क को समझ लिया और अयस्क के बाद आपने खनिजों का हमारे जीवन में महत्व को समझ लिया। तो ये सारी चीजें आपके लिए महत्वपूर्ण है। अब देखिए खनिजों के प्राप्ति स्थल की बात कर ले कि कहाँ से प्राप्त होता है ये खनिज। अगर इतना इंपॉर्टेंट है हमारे लाइफ में तो ये चीजें प्राप्त कहाँ से होती है? तो देखिए आग्नेय तथा कायांतरित से, जैसे कि जस्ता, तांबा, जिंक, सीसा। अवसादी चट्टानों की परतों में क्या पाया जाता है? कोयला, पोटाश, सोडियम, नमक। और देखिए धरातलीय चट्टानों के अपघटन से जलोढ़ जमाव या प्लेसर निरपेक्ष सोना, चांदी, टीन, प्लेटिनम, ये सारी चीजें जो हैं वो खनिजों के प्राप्त होने वाले स्थान हैं। महासागरीय जल समुद्र से भी पाया जाता है, जैसे समुद्री पानी से आपको नमक प्राप्त होगा, मैग्नीशियम, ब्रोमाइन, ये सारी चीजें प्राप्त कहाँ से होती है, ये भी इंपॉर्टेंट है कि आग्नेय और कायांतरित से जस्ता, तांबा, जिंक और सीसा प्राप्त होता है। अवसादी चट्टानों से कोयला, पोटाश, सोडियम, नमक प्राप्त होता है। धरातलीय चट्टान से आपको सोना, चांदी, टीन, प्लेटिनम, ये सारी चीजें प्राप्त होती है। और महासागरीय जल से, समुद्री जल से आपको नमक, मैग्नीशियम और ब्रोमाइन प्राप्त होता है। आगे की स्लाइड में कहता है आग्नेय और कायांतरित चट्टानों में खनिजों का निर्माण कैसे होता है। तो देखिए आग्नेय और कायांतरित चट्टानों में खनिज दरारों, जोड़ों, भ्रंशों, विदरों से मिलते हैं। छोटे जमाव शिराओं के रूप में तथा बड़े जमाव परत के रूप में मिलते हैं। जहां पे छोटा दरारों में जब छोटी-छोटी चीजें जमा होने लगती है या फिर बहुत ज्यादा जमा होती है तो वो एक परत जैसा बन जाता है। जैसे कि आप ठंड के जगह पे जाओ, ऐसे जगह पे जाओ जहां पे माइनस में टेम्परेचर है, तो वहां पे आप देखोगे बर्फ का ना, बर्फ जो होता है आइस, उसका पूरा परत जमा होता है। तो इसी प्रकार से आग्नेय कायांतरित चट्टानों में ये सारी चीजें पाए जाते हैं। जब ये तरल या गैसीय अवस्था में दरारों के सहारे भूभाग के पृष्ठ पर धकेले जाते हैं, मतलब जमीन के नीचे की ओर धकेले जाते हैं, तब ऊपर आते हुए ठंडे होकर जम जाते हैं। गर्म होता है जब नीचे और ऊपर आके ये क्या हो जाता है, जम जाता है। मुख्य धात्विक खनिज जैसे कि जस्ता, तांबा, जिंक, सीसा, ये सब किसके हैं, इसी के उदाहरण है कि आपको ये सारी चीजें जब ऊपर की परत के ऊपर आती है तो वातावरण के टेम्परेचर में आके ये ठंडे हो जाते हैं। भूगर्भ शास्त्री के बारे में भी समझ लीजिए, ये वैज्ञानिक होते हैं जो इस सब चीजों के बारे में डिटेल्स नॉलेज रखते हैं, जो चट्टानों की प्रकृति और उनके निर्माण का अध्ययन करते हैं। जो चट्टानों के बारे में या भूमि के नीचे पाए जाने वाले खनिजों के बारे में अध्ययन करते हैं, उन्हें क्या कहा जाता है, भूगर्भ शास्त्री कहा जाता है।
खनन के बारे में भी समझ लेते हैं। पृथ्वी के गर्भ में, मतलब पृथ्वी के नीचे धातु, अयस्क तथा अन्य उपयोगी खनिजों का बाहर निकलना खनन कहलाता है। देखिए, पृथ्वी के अंदर, जमीन के अंदर जितने भी धात्विक चीजें होते हैं, चाहे सोना, चांदी, हीरा, मोती, कुछ भी हो, उसे यदि आप खनन करके मतलब खोद के बाहर निकालते हैं तो क्या कहलाता है? खनन कहलाता है। खनिजों के वर्गीकरण का आधार भी देख लेते हैं। खनिजों के वर्गीकरण उनके रंग, चमक, कठोरता, घनत्व तथा क्रिस्टल के आधार पर किया जाता है। अब कोई भी खनिज निकल चुका है, पृथ्वी के नीचे से हम खनन के माध्यम से किसी भी खनिज को बाहर ला चुके हैं, तो अब वो क्या है, अब उसके रंग के ऊपर ये निर्भर है कि वो किस प्रकार के खनिज में जाएगा, उसके चमक के ऊपर, उसके कठोरता के ऊपर, उसके घनत्व के ऊपर, उसके क्रिस्टल साइज के ऊपर, आकार के ऊपर निर्भर करता है कि हम उसे किस प्रकार के खनिज में रखते हैं। अब देखिए, ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि खनिज के कितने प्रकार होते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो खनिज जो है वो मुख्यतः तीन प्रकार का होता है। कितने प्रकार के? तीन प्रकार के होते हैं। एक होता है धात्विक, दूसरा होता है अधात्विक और तीसरा होता है ऊर्जा खनिज। तो सबसे पहले क्या समझना है? धात्विक खनिज समझना है। वे खनिज जिसमें धातु का अंश अधिक होता है, जिस खनिज में धातु का अंश अधिक होता है उसे हम क्या कहते हैं? धात्विक खनिज कहते हैं। अब जिसमें लोहे का मात्रा अधिक होता है, जिसमें लोहे का अंश ज्यादा होता है, जिसमें लोहे की मात्रा अधिक होती है, उसे हम लौह खनिज कहते हैं, जिसमें लोहा, अयस्क, मैग्नीज, निकल, कोबाल्ट इत्यादि को रखा जाता है। अलौह क्या है? अलौह मतलब होता है जिसमें लोहा नहीं होता है, जिसमें लोहे का अंश नहीं होता है या बिल्कुल ना के बराबर होता है, वो क्या है? तांबा है, सीसा है, जस्ता है, बॉक्साइट है। ये सारी चीजें क्या हैं? ये सारी चीजें अलौह खनिज हैं। अब कुछ बहुमूल्य खनिज भी है, बहुत महंगे वाले खनिज बहुत ही रेयर से मिलते हैं, जैसे कि सोना, चांदी, प्लेटिनम, हीरा। ये सारी चीजें क्या है? बहुमूल्य खनिज है, बहुत ही महंगे होते हैं, बहुत ही ज्यादा मूल्य होता है इनका, इसीलिए इन्हें बहुमूल्य कहा जाता है। देखिए, अब लौह खनिज के बारे में भी समझना जरूरी है कि लौह खनिज क्या होता है। तो जिस खनिजों में लौह अंश होता है, लोहे का अंश होता है, उसे हम लौह खनिज कहते हैं, जिसमें लोहा और मैग्नीज इत्यादि आते हैं। लौह अयस्क एक आधारभूत खनिज है, औद्योगिक विकास की रीढ़ है। जितनी भी बड़ी-बड़ी फैक्ट्रियां हैं, मशीनरी है, उनमें लोहे की मात्रा या उपयोग बहुत ज्यादा होता है। भारत में लौह अयस्क के विपुल संसाधन विद्यमान है, हमारे यहाँ लोहा का भंडार है। भारत जो है वो उच्च कोटि का लोहांश युक्त लौह अयस्क में धनी है। हमारे यहाँ जो लोहा पाया जाता है उसकी गुणवत्ता जो है, उसकी जो क्वालिटी है वो बहुत अच्छी होती है।
अब वहीं पे मैग्नेटाइट की बात कर ली जाए तो ये उच्च कोटि के लौह अयस्क जिसमें 70 प्रतिशत लोहा का अंश होता है, इसमें सर्वश्रेष्ठ चुंबकीय गुण होता है। चुंबकीय गुण समझते हैं ना, जिसे चुंबक अट्रैक्ट होता है, जो विद्युत उद्योगों में विशेष रूप से उपयोगी होता है, इसे हम क्या कहते हैं? मैग्नेटाइट कहते हैं। हेमाटाइट क्या है? हेमेटाइट के बारे में जान लेते हैं। उद्योगों में प्रयोग किया जाने वाला सर्वाधिक महत्वपूर्ण लोहा, जिसमें 50 से 60 प्रतिशत लोहा का अंश उपयोग होता है, पाया जाता है, उसे हम हेमेटाइट कहते हैं। तो ये सारी चीजें आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। आगे जो हमारा टॉपिक कहता है वो कहता है भारत में लौह अयस्क की पेटियाँ, कहाँ कहाँ सबसे ज्यादा लोहा का पाया जाता है, लोहा कहाँ कहाँ हमारे भारत में सबसे ज्यादा है। तो देखिए उड़ीसा में है, महाराष्ट्र में है, बेलारी में है, दुर्ग में है। अब उड़ीसा झारखंड पेटी के नाम से है, गोवा पेटी है, चित्रदुर्ग, चिकमगूर, तुकुमुर पेटी के नाम से है, बस्तर चंद्रपुर पेटी के नाम से है। तो यहाँ पे लोहे की जो उपलब्धता है, जो भंडार है, वो अधिक आपको मिलेगा। मैग्नीज के बारे में अगर बात कर लें तो मैग्नीज मुख्य रूप से इस्पात के विनिर्माण में प्रयोग किया जाता है। विनिर्माण मतलब उसी के निर्माण के लिए इसका उपयोग होता है। एक टन इस्पात बनाने में लगभग 10 किलोग्राम मैग्नीज की आवश्यकता होती है। मैग्नीज के बिना लौह जो है वो अधूरा होता है, इसके इस्पात के बनने का जो तरीका है वो बिल्कुल डल हो जाता है, कमजोर हो जाता है। लेकिन यदि आपको एक टन इस्पात बनाना है तो उसमें कम से कम आपको 10 किलो मैग्नीज का उपयोग करना पड़ेगा, जिससे उसकी गुणवत्ता और आसान और अच्छा हो जाए। इसका उपयोग क्या किससे होता है? ब्लीचिंग पाउडर, कीटनाशक दवाएं और पेंट बनाने में भी किया जाता है। वहीं पे और लौह खनिज की अगर बात की जाए जिसमें लोहे की मात्रा नहीं होती है, तो इन खनिजों में लोहा शामिल नहीं होता है। और लौह का मतलब क्या है? जिसमें लोहा शामिल नहीं होता है। यद्यपि ये खनिज जिसमें तांबा, बॉक्साइट, सीसा और सोना भी आते हैं, धातु शोधन, इंजीनियरिंग और विद्युत उद्योगों में इसका महत्वपूर्ण भूमिका है। यहाँ पे धातु को शोध के लिए या फिर इंजीनियरिंग या विद्युत उद्योगों में जो है अलौह खनिज का उपयोग सबसे ज्यादा किया जाता है। अब हम जान लेते हैं कि लोहा और अलोहा मतलब कि लोहे में और अलौह पदार्थ में अगर आपको अंतर पूछा जाए तो आप क्या बताएंगे। तो देखिए लौह खनिज जो होता है, तो जिसका मतलब है कि जिसमें लोहे की मात्रा होती है, और लौह में क्या होगा, जिसमें लोहे का अंश नहीं होता है। लौह अयस्क में क्या क्या आता है? मैग्नीज, निकल और कोबाल्ट आता है। जबकि अलौह में क्या आता है? तांबा, सीसा, जस्ता और बॉक्साइट इत्यादियों का उपयोग किया जाता है। वहीं पे अगर हम तांबा की बात कर लें तो देखिए घातवर्ध, तन्य एवं ताप सुचालक होने के कारण तांबे का उपयोग मुख्यतः ज्यादातर कहाँ होता है? बिजली के तार बनाने में। जिस तार में तांबे का उपयोग होता है वो तार भी बहुत महंगा मिलता है। इलेक्ट्रॉनिक्स और रसायन उद्योगों में किया जाता है। मध्य प्रदेश के बालाघाट जो जगह है वहां पे जो खदान है उसमें बावन प्रतिशत तांबा उत्पन्न करता है। हमारे देश में जितने भी तांबा का उपयोग है या जितने भी खदान है उसमें सिर्फ और सिर्फ 52 पॉइंट परसेंट जो है वो सिर्फ और सिर्फ मध्य प्रदेश के बालाघाट खदान से ही आता है। मतलब बहुत बड़ा खदान है तांबा का। बॉक्साइट के बारे में एक बार बात कर लेते हैं। बॉक्साइट जो है वो निक्षेपों की रचना या फिर एल्युमिनियम सिलिकेटों में समृद्ध व्यापक भिन्नता वाली चट्टानों के विघटन से बनता है, टूटने से बनता है। एल्युमिनियम एक महत्वपूर्ण धातु है, धातु है, सबको पता है। एल्युमिनियम भी बहुत महत्वपूर्ण है हमारे जीवन में, क्योंकि यह लोहे जैसी शक्ति के साथ साथ अत्यधिक हल्का एवं सुचालक भी होता है। सुचालक कहने का मतलब है इससे बिजली सप्लाई होती है। इसका भी उपयोग इलेक्ट्रॉनिक्स वगैरह चीजों में होता है, इलेक्ट्रॉनिक्स वायर बनाने में होता है। इसमें अत्यधिक घातवर्ता मतलब मेल्टेबिलिटी भी पाई जाती है। भारत में बॉक्साइट के निक्षेप मुख्यतः कहाँ है? तो देखिए अमरकंटक पठार, मैकाल पहाड़ी और बिलासपुर कटनी पठारी प्रदेश में ये सारी चीजें बॉक्साइट जो है वो पाया जाता है। अगर आपसे पूछा जाए कि बॉक्साइट भारत में कहां-कहां पाया जाता है तो आप इन सभी नामों को जरूर बताएं अपने अच्छे एग्जाम के नंबर के लिए। अब हम बात करते हैं अधात्विक खनिज क्या है। तो वे खनिज जिसमें धातु का अंश नहीं होता है, जिसमें धातु का अंश नहीं होता है अधात्विक खनिज कहलाते हैं। जैसे अभ्रक, नमक, पोटाश, चूना पत्थर, संगमरमर, बलुआ पत्थर इत्यादि। ये सारी चीजें क्या हैं? ये सारी चीजें अधात्विक खनिज हैं। अभ्रक क्या है? अभ्रक प्लेटों और परतों के रूप में पाया जाता है। अभ्रक के निक्षेप के मुख्य प्रमुख क्षेत्र क्या है, कहां कहां पाए जाते हैं? तो छोटा नागपुर महाराष्ट्र के अंदर उत्तरी पठारी किनारों पर यह पाया जाता है। बिहार झारखंड के कोडरमा, गया, हजारीबाग पेटी में यह पाया जाता है। राजस्थान में अजमेर के पास पाया जाता है। आंध्र प्रदेश में नेल्लोर के पास पाया जाता है। अभ्रक भरपूर मात्रा में पाया जाता है। अभ्रक जो है विद्युत और इलेक्ट्रॉनिक्स उद्योगों में भी प्रयोग किया जाता है। इलेक्ट्रॉनिक्स की चीजें बनाने में भी अभ्रक का भरपूर उपयोग होता है। अब हम एक बार चूना पत्थर के बारे में बात कर लेते हैं। हालांकि आपने चूना पत्थर के बारे में पहले भी पढ़ा होगा, तो चूना पत्थर हम क्लास सिक्स से ही पढ़ते आ रहे हैं। तो यहाँ पे चूना पत्थर जो है वो क्या है? कैल्शियम और कैल्शियम कार्बोनेट तथा मैग्नीशियम कार्बोनेट के बनी चट्टानों में पाया जाता है। कहाँ पाया जाता है चूना पत्थर? तो calcium, calcium carbonate, magnesium carbonate के चट्टानों में पाया जाता है। यह अधिकांश अवसादी चट्टान में पाया जाता है। कहाँ पाया जाता है? अवसादी चट्टानों में पाया जाता है। चूना पत्थर सीमेंट उद्योग एक आधारभूत कच्चा माल होता है और लौह प्रगलन की भट्टियों के लिए अनिवार्य है। जहां पर लोहे को गलाया जाता है, जहां पर लोहे को पिघला के किसी अन्य प्रकार के आकार का निर्माण किया जाता है, वहां पे चूना पत्थर का उपयोग होता है।
अब देखिए खनन उद्योग और घात, घातक उद्योगों को क्या कहा जाता है। देखिए लगातार धूल एवं हानिकारक धुएं में सांस लेना पड़ता है। इससे खनन उद्योग से क्या-क्या दुष्प्रभाव पड़ता है, क्यों इसको हम अपने जीवन के लिए घातक उद्योग कहते हैं, कैसे यह हमारे जीवन को प्रभावित करता है, इन सब चीजों के बारे में जानना है। तो जहां पे खनन होता है वहां पे लगातार धूल उड़ता है, जिससे हमें सांस लेने में तकलीफ होती है और कई बार सांस लेने की बीमारियां भी हो जाती है। श्रमिकों के फेफड़ों से संबंधित बीमारियां हो जाती है। जो लोग काम करते हैं इन खदानों में उनको फेफड़े से बीमारियां, मतलब फेफड़ों से संबंधित बीमारियां हो जाती है। खदानों में पानी भर जाने या आग लग जाने से श्रमिकों के मृत्यु का भी डर बना रहता है। कई बार नीचे खदान तो नीचे होता है, बारिश वारिश हो गया, खदान में पानी भर गया या अंदर में आग लग गई, तो ऐसे में वहां के श्रमिकों के जीवन के मृत्यु की डर भी हो जाती है। कई बार खदानों की छत गिर जाने से उन्हें अपनी जान गंवानी पड़ती है। कई बार तो वो धंस जाता है, धंसना समझते हैं ना कि ऊपर से मिट्टी धंस गया, उनके ऊपर गिर गया, इससे इनकी मृत्यु हो जाती है। और नदियों का जल प्रदूषित होता जा रहा है इन खदानों के कारण। बार-बार खदान होने से, खनन होने से, खुदाई करने से नदियां भी प्रदूषित हो रही है और मिट्टी का भी अपक्षय हो रहा है, मिट्टी भी बर्बाद हो रही है, मिट्टी का नुकसान हो रहा है। अगला टॉपिक हमारा कहता है खनिज संसाधनों को संरक्षण करना क्यों आवश्यक है। तो देखिए खनिज संसाधन जो है उनका संरक्षण करना भी बहुत महत्वपूर्ण है। क्यों है वो देखिए, पहला पॉइंट हमारा कहता है खनिज हमारे उद्योग और कृषि का आधार है। हमारे जितने भी फैक्ट्री है, जितने भी उद्योग हैं, उसका आधार क्या है, खनिज है। तो इसको बचा के रखना जरूरी है। नवीकरण योग्य नहीं है, पुनः इसका निर्माण आसानी से नहीं होगा, खत्म हो जाएगा तो खत्म ही हो जाएगा। निक्षेपों की कुल मात्रा बहुत ही कम है, बहुत ही कम जगहों पे खनिजें पाई जाती है। इसके निर्माण में लाखों वर्ष लग जाते हैं। हम बहुत तेजी से खनिजों का उपयोग करते जा रहे हैं। इनसे आने वाले पीढ़ी के लिए संभाल के रखना जरूरी है। तो इस प्रकार से आपने समझा कि खनिज संसाधनों का संरक्षण क्यों आवश्यक है। आइए अब हम जानते हैं कि यदि खनिज संसाधन का संरक्षण हो तो किन उपायों से हो सकता है, कैसे हम खनिज संसाधनों का संरक्षण कर सकते हैं। तो सबसे पहले देखिए, खनिज एवं परिष्करण के दौरान इन पदार्थों की बर्बादी कम से कम होना चाहिए, जिससे हम खनिजों को लंबे समय तक बचा के रख सके। जहां तक संभव हो प्लास्टिक और लकड़ी का प्रयोग करें जिससे खनिज बचा रहे। खनिज एवं खनिज सुधार प्रक्रिया में धातु बनने और कम से कम बनाने की कोशिश करें, जिससे हमारी धातु जो है वो लंबे समय तक सुरक्षित रहे। रद्दी एवं पुराने माल का पुनः प्रयोग करना चाहिए। जो पुरानी चीजें खराब हो जाती है उसका उपयोग दोबारा करें, जिससे अधिक से अधिक धातु को संयोजित किया जा सके। योजना बंद तरीकों से खनिज का पुनः चक्रण एवं पुनः उपयोग। कुछ ऐसी मशीन, कुछ ऐसी फैक्ट्रियां लगानी चाहिए जिससे खनिजों को गलाकर फिर से दोबारा उसका निर्माण हो सके। नियोजित एवं सतत पोषणीय तरीकों से इसका उपयोग करें। पर्यावरण को ध्यान में रखते हुए खनिजों का अन्य विकल्प ढूंढे, जैसे सीएनजी। अब देखिए, अब खनिज का तो उपयोग बहुत तेजी से हो रहा है और बहुत तेजी से ये खत्म भी होता जा रहा है, तो ऐसे में इसका विकल्प अल्टरनेट ढूंढना बहुत जरूरी है कि हम कैसे खनिज को लंबे समय तक बचा के रख सके। अब हम आपको ऊर्जा संसाधन के बारे में समझाते हैं कि ऊर्जा संसाधन क्या होता है। तो ऊर्जा संसाधन के बारे में जान लीजिए। खाना पकाने में रोशनी एवं ताप के लिए गाड़ी के संचालन, उद्योगों, मशीनों के संचालन में ऊर्जा की आवश्यकता होती है। ऊर्जा का उत्पादन जैसे कि कोयला से होता है, पेट्रोलियम से होता है, प्राकृतिक गैस से होता है, यूरेनियम से होता है, विद्युत से होता है। तो ऊर्जा संसाधन के जो परंपरागत और गैर परंपरागत साधनों में वर्गीकृत किया जा सकता है, उसे कौन-कौन से साधनों में? तो पहला तो है कि परंपरागत ऊर्जा के स्रोत, तो लकड़ी, उपले जो गोबर से बनता है, कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस और विद्युत। ये विद्युत जो है ये दोनों में आता है, परंपरागत में भी और गैर परंपरागत में भी। अब गैर परंपरागत ऊर्जा के स्रोत की अगर बात कर लें तो सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, ज्वारीय ऊर्जा, भूतापीय, बायोगैस तथा परमाणु ऊर्जा शामिल है। यदि आपसे पूछा जाए कि आप ऊर्जा संसाधन के परंपरागत ऊर्जा स्रोत और गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत के बारे में बताएं तो आप इन सभी एग्जाम्पलों को बता सकते हैं, ये आपके लिए फायदेमंद होगा। परंपरागत ऊर्जा स्रोत के बारे में जान लेते हैं, जिसमें सबसे पहले आता है कोयला। तो देखिए, भारत में कोयला बहुतायत में पाया जाता है, ये हमारे यहाँ भरपूर मात्रा में पाया जाता है। ये देश की ऊर्जा आवश्यकताओं का महत्वपूर्ण भाग पूरा करता है। हमारे देश में जो ऊर्जा का संसाधन है उसमें सबसे महत्वपूर्ण कोयला का नाम आता है। इसका उपयोग ऊर्जा उत्पादन तथा उद्योग और घरेलू जरूरतों के लिए ऊर्जा की आपूर्ति के लिए किया जाता है। घरों में भी कई बार खाना में आप देखे होंगे कोयला के हिसाब से खाना बनता है, कोयले के चूल्हे पे बनता है। कोयला का और भी बहुत सारे उपयोग हैं। भारत में वाणिज्यिक ऊर्जा आवश्यकताओं की पूर्ति हेतु मुख्यतः कोयले पर निर्भर है। जितने भी फैक्ट्रियां हैं उन फैक्ट्रियों की ऊर्जा को पूरा करने के लिए ज्यादातर चीजें कोयले के ऊपर ही निर्भर है। संपीड़न की मात्रा, गहराई और समय के अनुसार कोयले तीन प्रकार के होते हैं जो निम्नलिखित हैं। कोयले को भी तीन अलग-अलग भागों में बांटा गया है। पहला है लिग्नाइट, दूसरा है बिटुमिनस कोयला और तीसरा है एथ्रोराइज कोयला। अब देखिए, लिग्नाइट जो है वो निम्न कोटि का भूरा कोयला होता है, मतलब सबसे कोयला में क्वालिटी जो है उसमें सबसे जो खराब होती है उसे हम लिग्नाइट के रूप में जानते हैं। बिटुमिनस जो है वो गहराई में दबे और अधिक तापमान से प्रभावित कोयले को हम बिटुमिनस कोयला कहा जाता है। ये बहुत नीचे होते हैं और बहुत अधिक टेम्परेचर में तैयार होते हैं। इसका उपयोग सबसे ज्यादा होता है धातु शोधन में, इसी का उपयोग होता है। बड़े-बड़े फैक्ट्रियों में इसी का उपयोग होता है। लोहे को गलाने में भी इसी का उपयोग होता है। एथ्रासाइट कोयला जो है ये सबसे बढ़िया होता है, सबसे अधिक गुण वाला होता है, सबसे टॉप क्वालिटी का होता है, इसीलिए इसका उपयोग जो है वो बहुत कम आपको देखने को मिलेगा।
ये सर्वोत्तम गुण वाला होता है और बहुत ज्यादा कठोर कोयला होता है, बहुत ज्यादा हार्ड होता है। अब भारत में यदि कोयले की बात कर लें तो भारत में जो कोयला है दो प्रमुख भूगर्भ युगों के शैल क्रमों में पाया जाता है। एक गोंडवाना जिसकी आयु 200 वर्षों से कुछ अधिक है, दूसरा टर्शियरी निक्षेप जो 55 लाख वर्ष पुराने हैं। गोंडवाना कोयला जो है वो धातु शोधन कोयला है। ये प्रमुख संसाधन दामोदर घाटी मतलब पश्चिम बंगाल तथा झारखंड, झरिया, रानीगंज, बोकारो में स्थित है, जो महत्वपूर्ण कोयला क्षेत्र माना जाता है। गोदावरी, महानदी, सोन, वर्धा नदी घाटियों में भी कोयले के जमाव पाए जाते हैं। ये नदियों के किनारे भी आपको कई प्रकार के कोयले के खदान देखने को मिलेंगे। टर्शियरी कोयला क्षेत्र जो है वो मेघालय में है, असम में है, अरुणाचल प्रदेश में है और नागालैंड में पाया जाता है। पेट्रोलियम की अगर बात कर ले तो भारत में कोयले के पश्चात ऊर्जा का दूसरा प्रमुख संसाधन पेट्रोलियम या खनिज तेल है। यह ताप एवं प्रकाश के लिए ईंधन, मशीनों के स्नेहक और अनेक विनिर्माण उद्योगों को कच्चा माल प्रदान करता है। कौन? पेट्रोलियम। देखिए, तेल संशोधन सलाएं जो है उसमें वस्त्र, उर्वरक तथा असंख्य रसायन उद्योगों में नोडीय बिंदु का काम करती है। भारत में लगभग अगर बात कर ले तो तिरसठ प्रतिशत पेट्रोलियम जो है वो मुंबई हाई से निकलता है और जो 18 प्रतिशत बच गया वो गुजरात से और 13 प्रतिशत जो है वो असम से निकलता है। तो कुल मिलाकर अगर बात किया जाए तो सबसे ज्यादा जो है वो तिरसठ प्रतिशत है, जो कहाँ से मिलता है? मुंबई से मिलता है। उसके बाद 18 प्रतिशत गुजरात से मिलता है और 13 प्रतिशत जो है वो असम से मिलता है। तो प्राकृतिक गैस पे आ जाते हैं। प्राकृतिक गैस के बारे में जान लेते हैं। इसे ऊर्जा का एक संसाधन के रूप में और पेट्रो रसायन के उपयोग में औद्योगिक कच्चे माल के रूप में भी प्रयोग किया जाता है। प्राकृतिक गैस इसे हम घर के अंदर भी यूज करते हैं खाना पकाने वगैरह में। ये क्या होता है? कार्बन डाइऑक्साइड के कम उत्सर्जन के कारण प्राकृतिक गैस को पर्यावरण अनुकूल माना गया। जब भी किसी भी चीज को हम जलाते हैं तो उससे सबसे ज्यादा क्या निकलता है? CO2 निकलता है, कार्बन डाइऑक्साइड निकलता है। लेकिन जब हम प्राकृतिक गैस का उपयोग करते हैं तो यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड की मुक्त होने की संभावना जो है वो बहुत कम होती है, जो हमारे पर्यावरण को बहुत ही कम प्रदूषित करती है, इसलिए इसे पर्यावरण के अनुकूल माना गया है। अब देखिए, कृष्णा और गोदावरी नदी के बेसिन में प्राकृतिक गैस का विशाल भंडार खोजे गए हैं। अंडमान निकोबार द्वीप समूह में भी महत्वपूर्ण क्षेत्र है जहां पे प्राकृतिक गैस का विशाल भंडार पाया जाता है। यदि आपसे पूछा जाए कि प्राकृतिक गैस हमारे भारत में कहाँ पाए जाते हैं तो आप बताएंगे कृष्णा गोदावरी नदी के बेसिन के पास और अंडमान निकोबार के पास हमारे प्राकृतिक गैस का बहुत ही विशाल भंडार खोजा गया है।
अब हम विद्युत के बारे में बात कर लेते हैं। विद्युत मुख्यतः दो प्रकार से उत्पन्न की जाती है। प्रवाह, एक तो देखिए सबसे पहला जो क है वो है प्रवाहित जल, जो कि हाइड्रो टरबाइन चलाकर जल विद्युत उत्पन्न करता है पानी के माध्यम से। दूसरा है जैसे कोयला, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस को जलाने से टरबाइन चलाता है और टरबाइन के चलने से हमारे विद्युत उत्पन्न होती है। बहुत तेज बहते जल से विद्युत उत्पन्न की जाती है, जो कि एक नवीकरणीय योग संसाधन है। बहुत फोर्स में जब पानी बह के आता है तो उस पर टरबाइन पे पंखियों पे गिरता है, टरबाइन की पंखियाँ नचती है, चलने के कारण उसे बिजली उत्पन्न होता है। भारत में अनेक बहुउद्देशीय परियोजनाएँ हैं जो विद्युत ऊर्जा उत्पन्न करती है, जैसे भाखड़ा नांगल दामोदर घाटी कॉर्पोरेशन और कोपली हाइडल परियोजना इत्यादि के माध्यम से हमारे भारत में विद्युत का उत्पन्न किया जाता है, विद्युत को उत्पन्न किया जाता है। ताप विद्युत के बारे में जान लेते हैं। ताप विद्युत जो है वो कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस के उपयोग से उत्पन्न की जाती है। इन सभी चीजों को जला के इनके टेम्परेचर से टरबाइन को घुमाया जाता है। ताप विद्युत जो है वो गृह और नवीकरणीय योग जीवाश्म ईंधन का प्रयोग कर विद्युत का उत्पन्न करता है। मतलब कोयला वगैरह आप जलाइएगा तो उसका निर्माण तो बहुत जल्दी नहीं होता है, क्योंकि आपको पता है नवीकरणीय और अनवीकरणीय संसाधन क्या है। तो यहाँ पे दो प्रकार की बिजली तैयार करने की विधि को बताया गया है, जो आपके लिए भी जानना बहुत जरूरी है। अब हम बात कर लेते हैं तापीय और जल विद्युत ऊर्जा में क्या अंतर है। तो देखिए पहला हमारा है तापीय विद्युत और दूसरा है जल विद्युत ऊर्जा। तो तापीय विद्युत में क्या है, यह विद्युत कोयले, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैसों के प्रयोग से उत्पन्न होती है। दूसरा है जल विद्युत ऊर्जा, जो गिरते हुए जल की शक्ति का प्रयोग करके टरबाइन को चलाया जाता है। जैसा कि अभी मैंने आपको बताया, बहुत तेज फोर्स में जब पानी आता है तो उससे उसके टरबाइन के पंखे पे डाला जाता है या ऐसे सेट किया जाता है जिससे उसके पंखे नचते हैं। और देखिए जो तापीय विद्युत है ये प्रदूषण युक्त है, इससे प्रदूषण तो फैलता है ना। आप अगर कोयला, पेट्रोलियम या किसी अन्य प्रकार के चीजों को जलाते हैं तो CO2 तो मुक्त होता है, लेकिन अगर वही विद्युत से बनाया, पानी से बनाया जाए तो ये प्रदूषण रहित होता है, इससे प्रदूषण नहीं फैलता है। अब देखिए जो तापीय विद्युत है उसका स्थानीय स्रोत नहीं है, लेकिन ये स्थानीय स्रोत का होता है और नवीकरणीय स्रोत पर आधारित होता है, जबकि ये नवीकरणीय स्रोत पर आधारित होता है। भारत में 310 से अधिक ताप विद्युत केंद्र है। भारत में अभी तक जो 310 है जहां पे कोयला, पेट्रोल इत्यादियों के माध्यम से ही बिजली उत्पन्न किया जाता है। अब अब तापीय विद्युत कौन कौन से हैं देखिए, जैसे कि तलेचर, पाकी, नामरूप, पूरन, नवेली आदि। और दूसरा जल विद्युत की अगर बात की जाए तो भाखड़ा नांगल, दामोदर घाटी, कोपली आदि, ये सब इसके उदाहरण है। ऊर्जा संरक्षण भी जानना बहुत जरूरी है। जरूरत न होने पर आपको बिजली का उपयोग नहीं करना है। ये नहीं कि बिजली का बल्ब जल रहा है, अक्सर गांवों में देखा हूं कि दूर दूर तक लाइट लगी रहती है और बल्ब जलता रहता है जबकि उसका उपयोग नहीं है। अच्छा एक बात बताइए, दिन में बल्ब कौन जलाता है? दिन में बल्ब का कोई उपयोग है? तो ऐसे उपयोग ना करें जिससे विद्युत जो है या बिजली जो है जिसका नुकसान हो। बिजली को बचाना आपका और हमारा काम है, तो अगर उपयोग ना हो तो बिजली का उपयोग ना करें। सार्वजनिक वाहनों का उपयोग करना चाहिए, मतलब अब पर्सनल Car, personal bike, personal plane इत्यादियों का उपयोग बहुत से बहुत कम करना चाहिए। कोशिश करें कि ट्रेन, बस इत्यादियों के माध्यम से आप सफर करें ताकि ऊर्जा का जो मतलब स्रोत है उसका खर्च कम हो सके, उसे हम बचा सके। परंपरागत ऊर्जा के स्रोत सीमित हैं, इनका प्रयोग बड़े ध्यान से करना चाहिए। कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस और भी बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जिसका उपयोग हमें कम से कम करना चाहिए। नवीकरणीय संसाधनों का प्रयोग करना चाहिए, ऐसे संसाधनों का प्रयोग करें आप जिसको हम पुनः बना सकते हैं। जैसे कि अभी मैंने आपको बताया ना कि वो पानी के माध्यम से जब हम बिजली का निर्माण करते हैं तो इसमें प्रदूषण भी नहीं है और ये पानी के माध्यम से बनता है, मतलब कि इसे पुनः बनाया जा सकता है। विद्युत बचत करने वाले उपकरणों का प्रयोग कीजिए, ऐसे बल्ब, ऐसे ट्यूबलाइट, ऐसे पंखे, ऐसे मोटर, ऐसे टीवी का उपयोग करें जिससे विद्युत कम से कम खर्च हो। दूसरा है कारपूलिंग करें। तो ये सारी चीजें जो है वो आपको ऊर्जा के संरक्षण में आता है। आपको ऊर्जा संरक्षण करना हम सभी का दायित्व है, हम सभी का काम है। एक हम ये नहीं कह सकते कि सरकार को करेगा, नहीं, सरकार क्या करेगा, सरकार विद्युत यूज करता है, गाँव में सरकार बल्ब जला के छोड़ देता है, ऐसा तो नहीं है। हम सभी को विद्युत और भी बहुत सारे ऊर्जा संरक्षण के काम है जिसे हमें संभाल के रखना चाहिए। इस तरह से आपने देखा कि आपका क्लास टेंथ का जो Geography था, भूगोल है, बहुत ही इंपॉर्टेंट था। तो यहाँ पे ये चैप्टर फाइव समाप्त हो गया है जिसका नाम था खनिज तथा ऊर्जा संसाधन। आशा करता हूं कि आप सभी को यह वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और यदि आपको इन चैप्टर में किसी भी पॉइंट को समझने में कोई परेशानी हुई है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। हम कोशिश करेंगे कि आपको उन खास टॉपिक के ऊपर एक अलग से वीडियो बना के दिया जाए जिससे आपको वो जानकारी आसानी से समझ में आ जाए। तो यहाँ पे अब यहीं पे समाप्त करते हैं। हम आपको फिर मिलेंगे अगले छठे चैप्टर में। आशा करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। लाइक करें, चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करें। हम आपसे फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।